नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel akhomes design में। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे देख लिया है, 20 बाई हंड्रेड, बीस बाई सौ में बने इस प्लान के बारे में हम सबको डिस्कस करेंगे, two D plan, three D plan with dimension. तो फटाफट हम पहले आपको डिस्कस करते हैं इसका टू डी प्लान। दोस्तों
उसी का ये टू डी प्लान है, इसको हम डिस्कस करेंगे सब कुछ, ठीक है। ये आपका अभी आपको समझ नहीं आ रहा होगा क्योंकि बहुत छोटा प्लॉट एरिया काफ़ी बड़ा है, बीस इसका फ्रंट है, ये यहाँ पे बीस फीट है और सौ इसका टोटल लेंथ है, ठीक है। बीस बाई सौ में मका इनका प्लॉट एरिया है, छोड़ा है, ठीक है। इसलिए छोड़ा है ताकि आपका जो भी मकान कस्टमर आए, जैसे आपके दुकान पे जो भी कस्टमर आए, उसको छोटा सा एरिया पार्किंग वगैरह के लिए चाहिए होता है, बाइक खड़ी करना है, फिर खड़ी करना, कुछ भी साइकिल खड़ी करना, इसलिए इस पर दिया जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इसको हम सबको डिस्कस करेंगे। तो ऐसे आप जान लीजिए, पहले आपको हम ओवरव्यू दे देते हैं। ये आपको एक, ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच दुकानें हैं यहाँ पे, ठीक है। इन दो दुकानों का यहाँ पे शटर दिया गया है, ये, ये और इसका ये कॉर्नर वाली शॉप पे दोनों साइड यहाँ पे शटर दिया गया है, ठीक है। ये दो इसमें दो शटर हैं, ठीक है। और बाकी तीन दुकानें इस तरफ हैं। इस तरफ भी रास्ता है, इस तरफ रास्ता जो है पतला रास्ता है, ठीक है। और इस सामने फ्रंट में मेन रोड है, ठीक है। और पीछे की बात करें तो ये आपका यहाँ से आप मेन गेट से एंट्री करेंगे, यहाँ पे हमने फ्रंट में दुकान दिया है, पाँच दुकान हो गई, और पीछे रहने के लिए रेजिडेंशियल के लिए बनाया गया दोस्तों। इसमें दो दुकान, दो घर है, दो कमरे हैं, एक और ये दो, ठीक है। और ये आपका टॉयलेट बाथरूम इधर पीछे है और ये किचन है। इसका भी हम सबको डिस्कस करेंगे साइज वगैरह के हिसाब से। तो इसको हम जूम कर लेते हैं तो आपको ताकि सारा कुछ बेहतर से समझ में आए दोस्तों। तो इसको हम हमेशा की तरह जूम कर लिए हैं, ठीक है दोस्तों। थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं ताकि और क्लियर हो जाए आपका सारा कुछ, ठीक है। ये फ्रंट में छः फीट स्पेस छोड़ा गया है, तो यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन हुआ है ट्वेंटी बाई नाइन्टी फोर में कंस्ट्रक्शन हुआ है दोस्तों, आप इसको जान लीजिए। रेड कलर आपका कॉलम पोजीशन है। ये आपका एक शॉप है, शॉप वन है, इसका जो साइज है नौ फीट एक इंच इंटू बीस फीट का। शॉप टू का जो साइज है नौ फीट एक इंच इंटू बीस फीट का, दोनों का साइज सेम है। ये दो शटर है यहाँ पे, एक दो तीन, इस तरीके से स्टेप आपको डिजाइन करना होगा, ठीक है। और यहाँ पे इस साइड भी आपका स्टेप है, यहाँ पे स्टेप नहीं शो किया गया, मिस्टेक हो गया, छूट गया है, ठीक है। ये दो शटर इस तरफ है। और ऐसे पीछे चलते जाएंगे तो शॉप थ्री का जो साइज है अठारह फीट छः इंच इंटू दस फीट का है, ठीक है। ये अठारह फीट छः इंच इधर से है और दस फीट इसकी लेंथ है, चौड़ाई है, ठीक है। और शॉप फोर का भी साइज सेम है। और जो शॉप फाइव है इसका जो साइज है यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा है, एक फीट दो इंच इसका बढ़ गया, ग्यारह फीट दो इंच है, बाकी विड्थ सेम है, ठीक है। और इसी तरीके से आपको यहाँ पे आप आए आ जाएंगे पीछे की तरफ से, ये आपका डी, डी वन, इन सबको मतलब हम आपको आगे बताएंगे। यहाँ से आपको इस तरीके से स्टेप डिजाइन किया गया है, इस तरीके से आप फर्स्ट फ्लोर पे चले जाएंगे। ये बेडरूम टू का जो साइज है दस फीट इंटू बारह फीट चार इंच का। आपका जैसे मेन गेट से एंट्री किएंगे एक बेडरूम आपको दिखेगा। ये आपका बारह, दस फीट इंटू बारह फीट चार इंच का यहाँ पे एक विंडो डिजाइन किए गए ताकि आपको वेंटिलेशन वगैरह यहाँ से हो जाए, ठीक है। और ये एक विंडो इस साइड में दिया गया है। ये आपका डाइनिंग स्पेस है, इसका जो साइज है आठ फीट चार इंच इंटू नौ फीट का है, ठीक है। और ये लिविंग एंड हॉल स्पेस का जो साइज है दस फीट दो इंच इंटू पंद्रह फीट का, काफ़ी स्पेसियस डिजाइन किया गया है। और ये दो विंडो इस तरीके से डिजाइन किया गया है दोस्तों। और लास्ट में बेडरूम वन का जो साइज है चौदह फीट इंटू बारह फीट का, और टॉयलेट बाथरूम का जो साइज है चार फीट दो इंच इंटू आठ फीट का यहाँ पे दिया गया। ये ओ टी एस यहाँ पे दिया जाएगा ताकि आपका हीट वगैरह जो भी ताकि आपको दिक्कत ना हो, कुछ भी वेंटिलेशन के लिए दिक्कत ना हो। यहाँ पे आप जाल रखना चाहे तो रख सकते हैं या फिर आप चाहे तो क्लोज कर सकते हैं, आपकी चॉइस है दोस्तों। और एक किचन का जो साइज है आठ बाई आठ बाई आठ का दिया गया है दोस्तों। तो इसमें कॉलम की अगर बात करते हैं तो एक दो, ये रेड कलर आपका कॉलम है एक दो, ठीक है, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, टोटल ट्वेंटी थ्री कॉलम आपके हैं इसमें, ठीक है। ये जो है वेस्ट फेसिंग का प्लॉट है, ठीक है, ये वेस्ट फेसिंग का प्लॉट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं डायरेक्शन। ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven double zero seven six three eight zero six one. अगर आपको कोई मकान बनवाना है तो आप हमको डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी आपको डिस्क्रिप्शन में भी मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे कुछ डिटेल है। आउटर वाला आपकी नौ इंच है, जो बाहर बाहर की वाले है वो नौ इंच है, इनर वाला आपकी चार इंच, जो भी पार पार्टीशन वाला है वो चार इंच है। डी मतलब डू टाइप वन, जहाँ पे डी लिखा होगा उसका जो साइज है चार बाई छः का रखा है। डी वन मतलब डू टाइप वन, इसका जो साइज है तीन बाई छः का रखा है। डी टू मतलब do do type two, इसका जो साइज है ढाई फीट इंटू छः फीट का है, है ये। डब्ल्यू मतलब विंडोज का जो साइज है चार बाई चार। वी मतलब वेंटिलेशन, इसका जो साइज है दो बाई दो। स्टेप का जो विड्थ है, जो चौड़ाई है, सीढ़ी की जो चौड़ाई है, स्टेप की जो चौड़ाई है वो तीन फीट है। स्टेयर का जो राइजर है, जो हाइट होती है एक स्टेप से दूसरे स्टेप की हाइट को, उसको राइजर बोलते हैं, वो सात इंच है। स्टेयर का जो थ्रेड है दस इंच है। नंबर ऑफ स्टेप आपके उन्नीस है। तो इस तरीके से टू डी प्लान दोस्तों। तो ये।
तो ये था हमारा टू डी प्लान दोस्तों। आइए अब डिस्कस करते हैं इसका थ्री डी वॉक थ्रू भी आपको हम दिखा देते हैं दोस्तों। तो आइए हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और आपको दिखाते हैं इसका थ्री डी वॉक थ्रू। तो आइए फटाफट डिस्कस करते हैं दोस्तों। तो ये प्लान जो है 20 फीट इसका फ्रंट है और ये फ्रंट में आप देख सकते हैं, फ्रंट में ऐसे रोड है, ये कॉर्नर का प्लॉट है, फ्रंट में भी और बाएं साइड में भी रोड है आपका मकान का, ठीक है। तो इस तरीके से सामने आपको दो पिलर दिखेंगे, दो पिलर छः फीट का स्पेस यहाँ पे छोड़ा गया है ताकि आपका जो भी कस्टमर वगैरह हो उसको पार्किंग के लिए दिक्कत ना हो। और ऊपर रेलिंग की आप डिजाइन देख लीजिए, इस तरीके से आपकी रेलिंग वगैरह की डिजाइन रहेगी दोस्तों। वीडियो आप दोबारा देख लीजिएगा, रेलिंग वगैरह की डिजाइन आपको समझ में आ जाएगी। आपके मकान को हमने डेढ़ फीट ऊपर रखा है तो आपको तीन स्टेप इस तरीके से डिजाइन करना पड़ेगा दोनों साइड, ठीक है। तो यहाँ इस साइड भी आपको आगे दो दुकानें थी और इस साइड में चार दुकानें हैं, जैसे कि हमने टू डी प्लान में आपको ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है दोस्तों, ठीक है। और पीछे आपको रेजिडेंशियल रहने के लिए
बनाया गया है दोस्तों। ये सारा कुछ आप रेलिंग की डिजाइन आप देख लीजिए, कितना खूबसूरत दिख रहा है आपको रेलिंग का डिजाइन, ठीक है। और विंडो की ओपनिंग भी आप देख लीजिए, इस तरीके से आपको डिजाइन कर लेना है दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से आप अगर थोड़ा सा बाहर से देखेंगे इस तरीके से लुक है। तो आइए अब डिस्कस करते हैं अंदर इसका रेजिडेंशियल का जो भी एरिया है उसको डिस्कस करते हैं दोस्तों। तो ये आपका डाइनिंग स्पेस है, साइज वगैरह टू डी प्लान में ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया है। ये डाइनिंग स्पेस इस तरीके से, और जीना जस्ट बगल ही आपको इस तरीके से जीना आपको ये यू शेप में आपको मिल जाएगा इस तरीके से, ठीक है। और ये आपका हॉल हो जाएगा, हॉल में टीवी यूनिट सामने लगी हुई है, इस तरीके से आपका टीवी यूनिट सामने रहेगा, ठीक है। और ये आपका दूसरा बेडरूम, बेडरूम नंबर टू है, जैसा कि हमने टू डी प्लान बताया है, ये आपका दूसरा बेडरूम है। ये वेंटिलेशन के लिए विंडो और ये थ्री डी वॉलपेपर वगैरह डिजाइन वगैरह इस तरीके से आप डिजाइन कर लीजिए। एलईडी यूनिट आपको सामने इस तरीके से लगी रहेगी दोस्तों, ठीक है। और कलर वगैरह आपको बेहतरीन तरीके से थ्री डी वॉलपेपर वगैरह इसमें डिजाइन करना है, जैसे इसमें आपको दिख रहा होगा, ठीक है। और ये आपका बेडरूम नंबर वन है, ये आपका बेडरूम नंबर वन है। इस तरीके से खूबसूरत पीछे आपकी एसी वगैरह आप लगाना चाहे तो लगा सकते हैं, आप अपने तरीके से इसको लगाना चाहे लगा सकते हैं। बाकी एलईडी यूनिट आपको सामने इस तरीके से दिख जाएगी। तो ये आपका स्पेसियस है, बारह बाई चौदह का ये आपका बेडरूम है, तो स्पेसियस ये भी है, ठीक है। और यहाँ पे आपको वॉश बेसिन वगैरह लगा सकते हैं आपको। ये आपका टॉयलेट बाथरूम हो जाएगा। इस यहाँ पे शावर वगैरह इस तरीके से आपको लगा रहेगा। टॉयलेट सीट सामने लगी हुई है, ठीक है दोस्तों। और बाहर आप शावर, बाहर आप वॉश बेसिन वगैरह लगा सकते हैं उसमें, ठीक है। और आगे की बात करें तो ये आपका किचन हो जाएगा, ये आपका किचन है। ये सारा कुछ इस तरीके से डिजाइन किया गया है, जैसा कि हमने टू डी प्लान में आपको बताया है दोस्तों। और ये आपका हॉल हो जाएगा, लिविंग एंड हॉल, जैसा कि हमने डिस्कस ऑलरेडी कर लिया है, ठीक है। अब आइए चलते हैं इसका टेरिस पे। टेरिस पे आप इस तरीके से स्टेयर की डिज़ाइन आप देख लीजिए, इस तरीके से आप डिज़ाइन यूज करेंगे तो आपको बेस्ट रहेगा, ठीक है। यहाँ सामने आपको विंडो डिजाइन करना है, इससे नेचुरल लाइट और वेंटिलेशन होता रहेगा आपके ममटी रूम में, ठीक है। ये आपका हो जाएगा ममटी रूम। ममटी रूम की डिज़ाइन आप देख लीजिए, इस तरीके से आपको डिजाइन रहेगा दोस्तों। तो ये सारा कुछ इस तरीके से आपका कॉर्नर का प्लॉट है, दोनों साइड रोड है। इस तरीके से आप डिजाइन कराना चाहें तो आप करा सकते हैं आपको, ठीक है। टोटल कंस्ट्रक्शन बीस बाई नाइन्टी सिक्स में ऑलरेडी हुआ है दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे डिस्कस किया है दोस्तों। तो ये था हमारा प्लान दोस्तों। आई होप ये वीडियो आपको बहुत यूजफुल लगा और वीडियो पसंद आए प्लीज़ हमारे चैनल akhomes design को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर किया दोस्तों। इसी आशा के साथ मिलते हैं किसी और दूसरी वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।